हेलो दोस्तों, देखिए आज मार्केट में अच्छी खासी गिरावट हुई, ठीक है। और गिरावट के बाद आप देखेंगे कि मार्केट में आप निफ्टी फिफ्टी देखोगे तो आपको लगेगा कि थोड़ा सा ही गिरा है, है ना। बट आप दूसरे इंडेक्स पे जाओगे, जिसमें आप SMALLCAP पे जाओगे, आप MIDCAP पे जाओगे, तो आपको समझ में आएगा कि वहां पर जो गिरावट हुई है वहां पर गिरावट थोड़ी सी ज्यादा होती हुई नजर आई है, ठीक है। As well as American market भी देखोगे वो भी यहाँ पर ठीक ठाक चलती हुई नजर आ रही है। तो अपने मार्केट में ही गिरावट क्यों है, क्या यहाँ पर क्या रीजन होता हुआ नजर आ रहा है, है ना। तो उस सब चीज़ों से रिलेटेड हम क्या करने वाले हैं, बातें करने वाले हैं, जानेंगे यहाँ पर ए टू जी चीज़ों से रिलेटेड कि यहाँ पर एग्जैक्टली चल क्या रहा है, ओके, और हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ओके, आपको क्या करना है वो भी सब चीज़ से रिलेटेड जानेंगे। बट हमेशा की तरह सबसे पहले वीडियो में शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, सबसे पहले बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है, है ना। और I am small cap investor channel को SUBSCRIBE करना है, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। वीडियोस बहुत मेहनत से बनाई जाती है, ठीक है, और इतनी सारी मेहनत करने के बाद भी अगर पचास चौबीस इतने ही यहाँ पर व्यूज आ रहे हैं तो फिर मेहनत का कोई फ़ायदा यहाँ पर नज़र नहीं आता। बट मैं इसे यहाँ पर देखता नहीं हूँ, ठीक है ना, मैं आंख बंद करके बस वीडियो बनाता हूँ और कुछ नहीं। बट स्टिल आप लोगों को सोचना चाहिए, LIKE COMMENT शेयर, चैनल को SUBSCRIBE करिए, है ना। और मेहनत कर की जा रही है तो उसका फल ऊपर वाला कभी ना कभी दे ही देगा। बाकी यहाँ पर हम बात करें double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, है ना। पच्चीस हजार रुपये का COURSE है, ये सब चीज़ आपको risk reward ratio, risk management, सब चीज़ आपको समझ में आएगी। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। और इन्हीं नंबरों पर कॉन्टैक्ट करके साथ में काम भी कर सकते हैं। अब साथ में काम करने को क्यों कह रहा हूँ, देखिए अभी मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लिया नहीं है, ठीक है। कभी आप मेरे ग्रुप में ज्वाइन होगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर तीस अप्रैल के टाइम, ठीक है ना, मतलब चार पाँच छः दिन हो गए, छः सात दिन हो गए, हमने यहाँ पर अपनी मोर देन फिफ्टी परसेंट और किसी ने हंड्रेड परसेंट, किसी ने सेवेंटी परसेंट, ठीक है ना, यहाँ पर बुक कर लिया था। क्यों कर लिया था, ठीक है, टेक्निकल भी कह रहे थे, एज वेल एज यहाँ पर मार्केट में गिरावट होनी है, ये भी यहाँ पर समझ में आ गया था, ठीक है ना। यहाँ पर क्या हो रहा है वो भी यहाँ पर मैं आप बताता हुआ नजर आऊंगा। कुछ ग्रुप्स के थ्रू यहाँ पर ऑलरेडी प्रॉफिट बुकिंग की यहाँ पर बातें की जा रही थी, कुछ ऑपरेटर्स के थ्रू यहाँ पर बातें की जा रही थी, कुछ बिग शॉट्स के थ्रू यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग की बातें की जा रही थी। तो हम यहाँ पर धीरे से जब यहाँ पर लगा कि तीन चार, क्योंकि हमारा देखिए हमारे चैनल का नाम है I am small cap investor, मैं भी इन्वेस्टर हूँ और मैं भी यहाँ पर SMALLCAP में ही इन्वेस्ट करके रखता हूँ, तो मैं यहाँ पर SMALLCAP की ही ले लेता हूँ। तो SMALLCAP में यहाँ पर समझ में आ गया था कि यहाँ पर देखिए एक दो तीन, तीन दिन यहाँ पर चीज़ें ऊपर जा रही थी, है ना, फिर नीचे आ रही थी, फिर ऊपर जा रही थी, फिर नीचे आ रही थी, फिर ऊपर जा रही थी, फिर नीचे आ रही थी। और यहाँ पर समझ में आ गया था कि अब यहाँ पर दाल नहीं गलने वाली, ठीक है ना। और एक नहीं, हमने अपने सभी लोगों को, बार बार यहाँ पर बता दिया था कि यहाँ पर मार्केट टिक नहीं रही है, गिरावट हो सकती है और कहाँ तक गिरावट हो सकती है वो भी हमने यहाँ पर बता दिया था कि सोलह हज़ार दो सौ उनचास का लेवल है और अगर ये भी टूटता है तो सीधे यहाँ पर पंद्रह हज़ार है ना नौ सौ और सोलह हज़ार रुपये तक, सोलह हज़ार तक ये SMALLCAP नीचे आ सकता है। तो देखिए इन्हीं में ज़्यादा गिरावट हुई है SMALLCAP MIDCAP, और यही सबसे ज़्यादा बढ़ भी रहे थे। तो यहाँ पर क्या ये खत्म हो गया, क्या नीचे आएगा, उन सभी चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे। देखिए अब सबसे पहले आप अपने स्टॉक से रिलेटेड बातें करिए, है ना। मुझे नहीं पता आपके पास कौन से स्टॉक्स है या मेरे पास कौन से स्टॉक्स है, वो मुझे पता है, ठीक है। बट आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि क्या ये गिरावट आ, केवल आपके स्टॉक्स में है या दूसरे स्टॉक्स में भी है। तो इसका आंसर ये है कि ओवरऑल मार्केट में गिरावट है, इसकी वजह से सारे स्टॉक्स की पिटाई हो रही है कि दो परसेंट गिर रहा है, कोई पाँच परसेंट गिर रहा है, कोई चार परसेंट। तो क्या है वो नॉर्मल है। आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने बेस्ट के साथ रहना है। अगर आपको लगता है कि आपने अच्छे स्टॉक्स को चुना है तो थोड़ा टाइम ले सकता है, है ना, तीन महीने ले ले, छः महीने ले ले, ठीक है। बट जब आप देखोगे कि मार्केट भाग रही है तो आपके स्टॉक भी धीरे धीरे चलना शुरू करेंगे और है ना आपके सौ परसेंट ना सही तो पचास परसेंट बना देंगे, पचास परसेंट नहीं सही तो तीस चालीस परसेंट बना देंगे, है ना। आपको कंपाउंडिंग करनी है, धीरे धीरे वो कंपाउंडिंग की तरफ आपको बढ़ना है। तो हमेशा इस चीज़ को याद रखिएगा, तो उसी चीज़ के साथ आपको चलना है। साथ में हम यहाँ पर बात करें तो आपको यहाँ पर एफ I D I का डेटा भी देखना है, तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि एफ I यहाँ पर लगातार बेचते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ देखिए कल का डेटा है, कल यहाँ पर निपटा दिया एक, एक, इक्कीस सौ करोड़ रुपए का माल। डी I की बात करें तो इन्होंने यहाँ पर सॉरी उससे पहले देखे तो वो भी अभी का डेटा अभी यहाँ पर आया नहीं है। यहाँ पर थोड़ी थोड़ी यहाँ पर बाइंग हो रही है डी I S के थ्रू, बट यहाँ पर ये भी देखिए, ये मत देखिए कि आपने इन्होंने थोड़ी सी बाइंग कर लिया, आप ये देखिए कि बेच कितने रहे हैं। यहाँ पर देखिए लगभग चौदह हजार पंद्रह हजार करोड़ का माल बेच दिया, यहाँ उन्नीस हजार करोड़ का माल बेच दिया, यहाँ तेरह हजार करोड़ का माल बेचा, यहाँ तेरह हजार करोड़ का माल बेचा। तो इसका कहीं ना कहीं इफेक्ट कहीं ना कहीं मार्केट पे पड़ता है, ठीक है। फिर जो खरीदा जा रहा है थोड़ा थोड़ा नीचे के लेवल पे कोई अलग खेल रहा है, खरीद रहा है, शायद आपके शेयरों में ही खरीदारी हो, ये हो रही हो और धीरे धीरे चल के वहां पर चल रहा है। तो आपको वो सारी चीजें यहाँ पर समझनी है, ठीक है ना। और जब मार्केट टॉप पर पहुंच जाए, आपको लगे कि यहाँ पर नहीं टिक रहा है मार्केट, ठीक है, तो एग्जिट करके दोबारा री इन्वेस्टमेंट करना कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है ना। मैं भी लगभग 50% अपने माल को बेच चुका था, थोड़ा सा माल मैंने कल निकाला, आज मैं कल मैंने यहाँ पर ऐड किया है और मुझे लग रहा है कि आज तो मैंने ऐड नहीं किया, अगर ये नीचे गिरता है फिर मैं धीरे धीरे यहाँ पर मेरे दो, मैं थोड़ा सा रिस्क लूंगा और दो तीन स्टॉक्स में ही अपने पैसे यहाँ पर लगाता हुआ नजर आऊंगा, ठीक है। और ज़्यादा यहाँ पर ज़्यादा रिस्क लेनी है ताकि यहाँ पर ज़्यादा पैसे बन सके, ठीक है। बाकी आप अपने एपेटाइट के थ्रू यहाँ पर देखिएगा। अब यहाँ पर लेवल से रिलेटेड बातें कर लेते हैं। सबसे पहले निफ्टी की बात कर लेते हैं। निफ्टी में यहाँ पर मैं ट्रेड करता नहीं हूँ, ठीक है ना। निफ्टी के स्टॉक्स में कभी यहाँ पर बताता भी नहीं हूँ, आप यहाँ पर वीडियोस जाके देखेंगे आपको समझ में आएगा। एक भी निफ्टी से रिलेटेड स्टॉक से रिलेटेड हमने बातें नहीं करी, ठीक है, जो हम करते नहीं है क्योंकि वहाँ पर पैसे ज़्यादा बनते नहीं है, ठीक है। बट वहाँ पर रिस्क फ्री रहता है, SMALLCAP है, यहाँ पर रिस्क थोड़ा सा रहता है बट पैसे भी यहीं बनते हैं, कोई परेशानी नहीं है। यहाँ पर देखिए निफ्टी मुझे यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। यहाँ से अगर बाउंस बैक हो गया हो गया, अदरवाइज मुझे नजर आता है कि अभी और गिरावट चलेगी और इक्कीस हजार नौ सौ।
का एक लेवल है, ठीक है, इक्कीस हज़ार नौ सौ तैंतीस या इक्कीस हज़ार सात सौ और लास्ट इक्कीस हज़ार छः सौ। मुझे लगता है कि यहीं पर ही थोड़ी बहुत गिरावट होगी, ज़्यादा गिरावट नहीं हो रही, यहाँ से ही बाउंस बैक कर जाना चाहिए। इक्कीस हज़ार के आसपास, इक्कीस हज़ार नौ सौ के आसपास से यहाँ पर बाउंस बैक यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी को करना चाहिए, ठीक है। निफ्टी बैंक की अगर मैं बात करूँ तो निफ्टी बैंक में आपको पता चलेगा कि निफ्टी बैंक भी यहाँ पर सही चल रहा है। यहाँ पर निफ्टी बैंक में तो मैं और ज़्यादा पॉजिटिव हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ, आप जब भी कोई कोर्स ज्वाइन करोगे ना तो मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगा, बट स्टिल मुझे लगता है कि यहाँ पर टच करेगा, ठीक है। अभी जब मार्केट गिरी थी तब भी मैंने बताया था कि निफ्टी बैंक मुझे ज़्यादा पॉजिटिव लगता है, उसने हाई भी बनाया, यहाँ पर टच करेगा, ठीक है, और टच करके यहाँ पर नजर ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। तो मुझे लग रहा है एक आध दिन की और गिरावट है, ठीक है ना, शायद कल ही गिरावट हो एक अच्छी खासी और वहां से बाउंस बैक होते हुए नजर आए, तो ये भी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि इस तरीके से यहाँ पर हो सकता है। SMALLCAP की बात करूँ, SMALLCAP ने सपोर्ट शायद ले लिया है, बट स्टिल यहाँ पर मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि अगर इसे तोड़ देता है और अगर जैसे कि मैं यहाँ पर बात कर रहा था अभी कि कल एक गिरावट हो, गिरावट के आप बाउंस बैक आ जाए तो वो यहाँ पर हो सकता है, ठीक है ना। यहाँ पर एक गिरावट हो सकती है और पंद्रह हज़ार नौ सौ का लेवल, सोलह हज़ार का जो ये लेवल है ना, इसे टच करके चुपचाप सीधे ऊपर बढ़ बढ़ सकते बढ़ के भाग सकता है, ठीक है ना। ऊपर से अगर हम देखें तो मुझे जो न्यूज़ आई थी वो आई थी कि आ, कि लगभग लगभग मार्केट दस परसेंट तक, दस से पंद्रह परसेंट नीचे जा सकता है, तो लगभग अभी पाँच परसेंट और अगर दस परसेंट की बात करूँ तो दस परसेंट तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है ना। फिर यहाँ पर यही लेवल्स निकलते हुए नजर आते हैं ग्यारह परसेंट और फिर सीधे ये वाला कि यहाँ पर नीचे आ जाए, तो इतना मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। और मार्केट दिखा भी सकती है इतना, क्यों दिखा सकती है? क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे तो अभी इलेक्शन है, है ना, अनसर्टेनिटी बनी हुई है, आ, कभी कोई कह रहा है कि कोई जीतेगा, कभी कोई कह रहा है कोई जीतेगा, तो यहाँ तक भी आ सकता है। और अगर आता है तो फिर वो थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी रहेगी, अगर पैसे है नहीं है तो फिर अलग बात रहेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर MIDCAP की बात करते हैं, बट मुझे लग रहा है अब बाउंस बैक हो जाना चाहिए, ठीक है। ऐसे एज सच कोई नेगेटिव क्लूज आते नहीं है और मार्केट में अच्छे खासे शेयर अच्छे खासे लेवल पे आते हुए दिखाई दिए। बाकी MIDCAP की बात करें, इन्होंने यहाँ पर तोड़ा है, ठीक है ना, अगर यहाँ से बाउंस बैक हो गया अच्छी बात है, अदरवाइज यहाँ पर आप देखिए, ठीक है ना, ये मुझे नजर आता है कि इस पर्टिकुलर यहाँ पर इसे टच करेगा, ठीक है, अड़तालीस हजार पाँच सौ इक्कीस को, ठीक है, और इसके बाद यहाँ से बाउंस बैक होने की बहुत ज़्यादा उम्मीद है। अच्छी बात है अगर हो जाता है, अदरवाइज फिर ये अड़तालीस हज़ार और फिर वही अगर गिर ज़्यादा गिरावट होती है पैंतालीस हज़ार तक ये आने की उम्मीद हो सकती है, ठीक है। तो MIDCAP में थोड़ा सा तो क्या करना है, बैंकिंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना है, बैंकिंग यहाँ पर ज़्यादा अच्छा है, उस चीज़ को देखना है। बाकी यहाँ पर देखे आज के दिन क्या चलता हुआ नजर आया, एफ एम सी जी चलता हुआ नजर आया। एफ एम सी जी से रिलेटेड मैंने कल यहाँ पर दो दिन पहले यहाँ पर वीडियो भी बनाई थी, मैंने आपको यहाँ पर बताया भी था बजाज कंज्यूमर। आज बजाज कंज्यूमर देखोगे तो आपको समझ में आएगा वो भागता हुआ भी नजर आया, एफ एम सी जी भी यहाँ पर भागते हुए नजर आया, ब्रेकआउट देता हुआ नजर आया, ब्रेक अवे गैप यहाँ पर होता हुआ नजर आया। तो एफ एम सी जी पे थोड़ा ध्यान दे सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एफ एम सी जी का इंडेक्स लगभग लगभग दो हज़ार पॉइंट यहाँ पर बढ़ने वाला है, ठीक है, दो से तीन हज़ार पॉइंट यहाँ पर बढ़ सकता है। और जब ये बढ़ेगा तो ऑब्वियस सी बात है, मैंने यहाँ पर बजाज कंज्यूमर बताया था, बट याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वो भी यहाँ पर देखिए आज टच किया था इसने लेवल, यहाँ पर बताया था इसने अपना लेवल टच किया और वहाँ पर नीचे आया, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा खासा क्या था, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस नजर आता था, ठीक है, नीचे आ रहा है। अगर यहाँ पर रिजल्ट रिजल्ट सब अच्छे आते हैं तो यहाँ से निकलेगा शेयर। और मैंने आपको बताया था कि ये शेयर लगभग लगभग सौ परसेंट के रिटर्न देखे हुए नजर आ सकता है, तो नजरें बना सकते हैं, बट मेरे कहने पर लेना नहीं है, इस चीज को याद रखिएगा। और चीज़ें यहाँ पर बात करें तो निफ्टी आईटी को देख सकते हो, है ना। निफ्टी आईटी मुझे यहाँ से बाउंस बैक नजर आता है कि यहाँ से बाउंस बैक हो जाएगा निफ्टी आईटी में, ठीक है। ज़्यादा गिरावट यहाँ पर हो नहीं रही और आईटी के कुछ स्टॉक्स है उनकी तरफ आप नज़रें बना के रख सकते हो। अब बात करते हैं बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है, वीडियो ज़्यादा बड़ी हो गई है, समझ में आ गया है, थोड़ी बहुत गिरावट और होगी, ठीक है। ये महीना थोड़ा सा क्रिटिकल है, कुछ दिन और गुजार लीजिए, बंद कर दीजिए अपने पोर्टफोलियो को, बल्कि पैसा है तो थोड़ा सा ऐड करते रहना, बाकी आंख बंद करके सो जाओ। एक महीने बाद जब मार्केट उठेगी, we are the we live in a country, है ना, जो कि यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आएगी, ओके, और अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आएगा। किसकी गवर्नमेंट आ रही है वो आपको पता ही है। साथ में यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आ सकता है, भारत का विकास होगा और हम सभी लोग ऊपर जाएंगे, ठीक है, और बिलियंस और मिलियंस ऑफ कमाते हुए नजर आएंगे। So like comment share, channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, जितना हो सके सब्सक्राइब करते हुए प्यार देने की कोशिश करें और हमारे चैनल को फॉलो करें, इन नंबरों को नोट करें, यहाँ पर कोर्स करिए, साथ में काम करना चाहते हैं तो काम भी कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.